भाई हर्बुशन रावना के साथ बाईबल का परमेश्वर नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस विशे सद्धियन स्रिंकला में जिसका नाम है बाईबल का परमेश्वर हम परमेश्वर के गुणों पर विचार कर रहे हैं परमेश्चर का अगला गुन, जो मैं बथा रहा हूँ, वह है उसका सरवाधिकार, वह सरवाधिकारी परमेश्चर है, वह सरवसत्ताक परमेश्चर है, unfairInglish में हम कहते हैं, sourine God है, सरवसत्ता क्या सरवाधिकारी का मतलब क्या है? या उसके उहुदे को भी बतलाता है और उसके अधिकार को भी बतलाता है वह सबसे बड़ा है वह सबके उपर है या उसका उहुदा है या उसका पोजिशन है सबसे उपर और साथ ही साथ सब बातों पर उसका अधिकार है सब बातों पर उसका नियंत्रण है कुछ भी जो होता है वह उसकी मरजी के खिलाफ नहीं होता है उसकी अनमती के बगेर नहीं होता है और कुछ भी चीज उसके नियंत्रण से बाहर नहीं है हर चीज उसके नियंत्रण में है हम जल्दे से कुछ बाइबल पदों को देखेंगे, इफिसियों की पत्री, पहला द्याय और ग्यारा पद, इफिसी एक का ग्यारा, यहां लिखा है, उसी में जिसमें हम भी उसी की मनसा से जो अपनी इच्छा के मत के अनुसार सब कुछ करता है, पहले से ठहराए जाकर मिरास बने, देखें यहां लिखा है, उसी की मनसा से जो अपनी इच्छा के मत के अनुसार सब कुछ करता है, सब कुछ जो करता है, वो अपनी इच्छा के मत के अनुसार करता है, उसी का अधिकार है, उसकी इच्छा चलती है, कोई नहीं है जो उसे रोके, कोई नहीं है जो उसे सध्ध्या है और उसके दोपद में 42 का दो और लिखा है अयूब परमेश्रक उत्तर देता है और कहता है मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरे युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती कोई नहीं है जो उसकी युक्तियों को रोके और कोई बात ऐसी नहीं है जिसको ना कर सके तो यह केवल सर्वशक्तिमान होने की बात नहीं है सर्वशक्तिमान होना इस बात को दिखलाता है कि वह सब कुछ कर सकता है पर सर्वसित्ताक होना और सर्वाधिकारी होना इस बात को दिखलाता है कि वह सब कुछ कर सकता है और किसी में दम नहीं है कि उसको नियंत्रित कर सके हर चीज उसके नियंत्रण में है हम आगे पढ़ेंगे मत्ती रची सुसमचार दसवा अध्याय मत्ती रची सुसमचार उसका अध्याय 10 और पद 39 मत्ती 10 और पद 39 मैं पढ़ता हूं और उसके परश्चाद 30 पद भी मैं पढ़ूंगा क्या पैसे में दो गवरईयें नहीं विकती तो भी तुम्हारे पिता की इच्छा के बिना उनमें से एक भी भूमी पर नहीं गिर सकती प्रभू इश्व मसी इस बात को सिखा रहा है यह प्रमेश्र कनियंत्रन है गवरईयें जिसकी किमत कुछ भी नहीं है चोटे-चोटे ची ही अफिर तेसे बाल हमारे से बाल भी बिना उसकी नहीं होगा इतुना नियंत्रन है उस सर्वसत्त्ताक पर मेश्र का इतना नियंत्रन है मामूले चीजहं पर जिन पर हमारा ध्यान भी नहीं जाता है उसका नियंत्रण है वो सब को जानता है और वो सब बातों को नियंत्रित करता है हम विलाब गीत के पुस्तक तीसरे अध्याय में आए विलाब गीत अध्यायतीन और वहाँ पर परमेश्चा के इसी गौन पर फिर से चर्चा की गई है विलाब गीत अध्यायतीन का परदुस्टाइंतिस 37 यदि यहवा ने आज्या न दी हू तब कौन है कि वचन कहे और वह पूरा हो जाए विपत्ती और कल्यान क्या दोनों परमप्रधान की आज्या से नहीं होते विपत्ति और कल्यान क्या दोनों परम्प्रधान की आज्यासे नहीं होते हैं, चाहे अच्छाई आए चाहे बुराई आए, चाहे आशिस आए चाहे स्राप आए, उसकी आज्यासी होते हैं, दोनों चीजें उसके नियंत्रण में हैं, आशिस और स्राप, भलाई और बुराई जब तक परमेश्र किसी को अनमती न दे, वाशी स्पा नहीं सकता, जब तक परमेश्र आज्या न दे, स्राप किसी पर आ नहीं सकता, यह अंत्रण है उसका, हर एक बात पर, फिर हम नितिवचन 16 अध्याए और उसके 33 पद में आए, नितिवचन अध्याए 16 पद 33 अर यहां जो सबसे अधिक बुद्धिमान पुरुस्था वह लिखता है, चिट्ठी डाली तो जाती है, पर उसका निकलना यहावा ही की ओर से होता है, हम जानते हैं, उस समय कोई भी बात को जानने के लिए चिट्ठी डाली जाती थी, पांच लोग हैं, पांच में से यह चीज किसे म पांचों के नाम लिखके डाल दिये, और जिसका नाम चिट्ठी डाल के उठाएंगे, उस ही को मिल जाएगा, अब सुलमान कहता है, चिट्ठी डाली तो जाती है, पर उसका निकलना यहावा ही की ओर से होता है, किसका नाम आएगा, यह कौन बताएगा, कौन डिसाइड करत है, इतना नियंत्रण है, बहुत सारे एक्जामपल दिये गए हैं, परमेश्रा के नियंत्रण को अलग-अलग छेत्र में बताने के लिए, फिर अगर हम आते हैं और यशाया की पुस्तक 45 अध्याय देखते हैं, यशाया की पुस्तक अध्याय 45 और पद 7 से पद 9 तक हम पढ है, मैं उजियाले का बनाने वाला और अंधियारे का स्री जनहार हूँ, मैं शांती का दाता और विपत्ती को रिष्टा हूँ, मैं यहवाही इन सभों का करता हूँ, साथ पद ही परियाप्त है, परमेश्र क्यादावा कर रहा है, उजियाला को मैं बनाता हूँ, अंधियार मैं का स्रे जनार भी मैं हूँ, शांति का दाता मैं हूँ, विपत्ति को मैं ही रश्टा हूँ, मैं यहवाही इन सब के ऊपर वही है, इन सब चीजों पर नियंत्रन उसी का है, अब प्रेडितों का काम चौथा अध्याय में आते हैं, बहुत ही महत्वपून वह भाग है, प्र 27 और पद 28 को हम पढ़ेंगे, प्रेडितों का काम अध्याय चार, वहां लिखा है, क्योंकि सच मुझ, तेरे सेवक ईश्व के विरोध में, जिसका तुने अभिसेख किया, हेरोदेश और पुंति उस पिलातूस भी, अन्य जातियों और इस्रायलियों के साथ इस नगर में कठे हुए, कि जो कुछ पहले से तीरी सामर्थ और मती से ठहरा था, वही करें, यह एश्व मसी के बलिदान की कहानी है, एश्व मसी को क्रूस पर चढ़ाय जाने की कहानी है, कई लोग यह सोचते हैं, कि सडियंत्र के द्वारा इश्व मसी को पकड़ा गया, और इश्व मस मसी को धोखे से पकड़ा गया, अगर इश्व मसी धोखे से पकड़ा गया है, तो यकीन मानिये हमारा उद्धार का काम पूरा नहीं हुआ है, तो प्रभु इश्व मसी के बलिदान में परमेश्व का नियंत्रन नहीं था, इश्व मसी के मारे जाने में परमेश्व का नियंत्रन नहीं था, तो फिर कैसे वो सही में मेरे बदले मारा गया है, यहां उस सवाल का जबाब है, क्योंकि सच मुझ तेरे सेवक्ट इश्व के विरोध में, जिसका तुने अभिसेख किया, हेरोदेस और पुंतियुस पिला पहले से तेरी सामर्थ और मती से ठारा था वही करें, परमेश्व ने अपने सामर्थ में होकर और अपने बुद्धी में होकर ठाराया था, कि इस काम को वो करें, उनको नहीं मालुम था, वो क्या कर रहा है, अद्बुद बात है, यह सर्वाधिकारी परमेश्व का चेहरा, उन सभी लोगों से परमेश्रा ने वो काम कराया जिसको उसने पहले से ठाराया था सब को इकठा किया हेरोदेश राजा को 35 पिलात उसको अन्नी जातियों को इस नगर में इकठा किया अपनी सामर्थ से कठ्था किया अपनी बुद्धि से कठ्था किया और वो काम को करवाया कौन सा काम अपने पुत्र का बलिदान क्या अधिकार है परमेश्टर का जो उसके पुत्र के विरोध में काम कर रहे थे वे सब तो उसके द्वारा ही कठ्थे किये गए लोक थे क्या नियंत्रन है, अद्भुत नियंत्रन क्रूज पर चड़ा प्रभुईष मसी, परमेश्यर के सरवाधिकार का सबसे सुन्दर चित्र है. हमारे पापों के बदले, परमेश्र ने अपने पुत्रों को कुरूस पर चढ़ाया और इस बात के लिए उसने सब को नियंतरित किया, वो परमेश्र का मेमना था, मनुसियों का परमेश्र ने इस्तेमाल किया, प्रभूईश्म उसी मारे गए, गाडे गए, तीसरे देन जी उ है, उस सरवाधिकारी परमेश्र, सब बातों पर नियंतर रखने वाला इश्वर, सब बातें जो उसके हाथों में हैं, पापों का दंड देना उसके हाथों में, पापों की छमा उसके हाथों में है, पापों के लिए बलिदान उसने किया, पाप की छमा वो अभी दे सकता है आईए उस्तरवादिकारी परमेश्टर के पास माफे मांगे परमेश्टर आपको आशीष दे जाए मसेगे